नमस्कार साथियों, आप सभी का स्वागत है Education Line में। दोस्तों कक्षा 9th के लिए स्वास्थ्य एवं शारीरिक शिक्षा का जो पेपर है वो इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं। इन प्रश्नों को आपको अच्छे से याद कर लेना है। तो चलिए दोस्तों वीडियो स्टार्ट करते हैं। वीडियो स्टार्ट करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट होगी, अगर आप चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना और आपका कोई भी कमेंट आप मुझे कमेंट कर सकते हैं। और साथ ही साथ बहुत सारे विद्यार्थी हैं वो कमेंट कर रहे हैं कि हमारे पास इसकी बुक नहीं है, तो मैं आपको बता दूं आपको कोई टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। मैं आपको 2-3 वीडियो है वो प्रोवाइड करवाऊंगा सारे इंपॉर्टेंट प्रश्नों के, और एक वीडियो मैंने ऑलरेडी आपको प्रोवाइड करा दिया है जो कि आपको PDF file भी मैंने दे ही दी होगी, ठीक है, वो विद सॉल्यूशन आपको दी गई है, उनको आप पढ़ लेना। यहाँ पे देखिए दोस्तों प्रत्येक प्रश्न का आपको आंसर देना है। फर्स्ट देखिए यहाँ पे निम्नलिखित प्रश्नों को आपको रिक्त स्थानों की पूर्ति करनी है। शारीरिक शिक्षा का मुख्य उद्देश्य व्यक्ति का क्या करना होता है? तो शारीरिक विकास है वो करना होता है। क्या होता है? शारीरिक जो विकास है व्यक्ति का वो करने के लिए हम शारीरिक शिक्षा उसको दी जाती है। विकास की अवस्था का स्वर्णिम काल किसको माना जाता है? कौन सी अवस्था ऐसी है जिसको स्वर्णिम काल माना जाता है? दोस्तों बाल्य जो अवस्था है उसको नहीं माना जाता है, उसको आप ध्यान रखना, कभी भी बाल्य अवस्था पर टिक मत करना, ठीक है। बात दूसरी होती है आप तो एक तो होती है आपकी शैशवावस्था और एक होती है आपकी किशोर अवस्था, ठीक है। यहाँ पे दोस्तों अगर मोस्टली बात की जाए, ठीक है, बहुत सारे वैज्ञानिकों ने जो आपकी किशोर अवस्था है उसको माना है, बहुत सारे जो वैज्ञानिक हैं उन्होंने जो शैशवावस्था है उसको माना है, ठीक है। तो स्वर्णिम अवस्था है उसको अपन मान सकते हैं आपकी दोनों ही अवस्थाओं को, लेकिन आपकी बुक के हिसाब से अगर मैं मोस्टली ज़्यादा जाऊँ तो आप किशोर अवस्था है वो भी टिक कर सकते हैं। अगला क्वेश्चन देखिए, निम्नलिखित बहुविकल्पिक प्रश्नों के उत्तर आपको देने हैं। विकास को प्रभावित करने वाले कारक कौन से हैं? तो दोस्तों विकास को प्रभावित कौन करता है? वातावरण करता है, वंशानुगत करता है, खान पान करता है, उपरोक्त सभी करता है। तो दोस्तों जो प्रभावित करता है हमारा विकास है। आप देखेंगे कि आपका विकास है, जो ठंडे इलाकों में रहते हैं उनका विकास अलग होता है, गर्म में रहने वालों का अलग होता है, ठीक है। तो इस प्रकार से हम कह सकते हैं कि वातावरण प्रभावित करता है। दूसरा है वंशानुगत कारक। वंशानुगत का मतलब ये होता है किसी के माता पिता लंबे हैं तो उसकी बच्चे भी लंबे होंगे, किसी के बौने हैं तो बौने होंगे, तो वंशानुगत भी करता है। खान पान बिल्कुल करेगा, तो उपरोक्त सभी है वो हमारा आंसर आ जाएगा। अगर यहाँ पे खान पान नहीं हो कि और कुछ होता तो भी वातावरण और वंशानुगत दोनों होते हैं, इसलिए हमें उपरोक्त सभी करना है, ठीक है। इसके बाद देखिए अगला क्वेश्चन है, निम्न में से बैठकर किए जाने वाला व्यायाम कौन सा है? अगर हम बैठकर करते हैं, ताड़ासन है, वृक्षासन है, पदहस्तान है या फिर भद्रासन है, ये आपको कमेंट करना है भाई, ठीक है। चलिए अगला बात करूंगा मैं। नेक्स्ट प्रश्न देखिए दोस्तों, यहाँ पे जो ऊपर वाला क्वेश्चन था उसका आंसर आपको भद्रासन कर लेना है। निम्नलिखित प्रश्नों का आपको सही और गलत का चुनाव करना है। शरीर में वृद्धि का आशय आकार, ऊंचाई, वजन और लंबाई में वृद्धि से है, तो बिल्कुल शरीर की अगर हम वृद्धि की विकास की बात करेंगे तो वो इसी के अंतर्गत आएगा। व्यायाम करने से शरीर की मांसपेशियां दृढ़ और क्रियाशील होती है, तो बिल्कुल सही है। अगर हम कंटिन्यू व्यायाम करते हैं, एक्सरसाइज करते हैं, तो हमारे शरीर की मांसपेशियां है वो दृढ़ होगी, क्रियाशील होगी।
इसके बाद देखिए अगले क्वेश्चन है, निम्नलिखित अति लघुत्तम प्रश्नों के आंसर है वो आपको देने हैं। यहाँ पे पहला देखिए, कल्पनालोक में उड़ान किस अवस्था का सूचक है? स्वास्थ्य की रक्षा करना हमारा कर्तव्य है, उक्त कथन किस विद्वान का है? समस्त खेलों की जननी किसे कहा जाता है? ये सारे क्वेश्चन आपको पढ़ने हैं भाई। इसके बाद देखिए अगला क्वेश्चन जो आपका आता है, व्यायाम किसे कहते हैं? आप बता सकते हैं व्यायाम में कौन कौन सी चीज़ें हम शामिल करते हैं। श्वसन की 3 क्रियाओं के नाम आपको लिखने हैं। प्राणायाम है वो क्या होता है? सुबह सुबह जो हम प्राणायाम करते हैं, श्वास को लेना छोड़ना, अनुलोम विलोम वगैरह, ये सारी चीज़ें आप इसमें लिख सकते हैं। कैलोरी किसे कहते हैं? कैलोरी का मतलब होता है कि हमारे जो दैनिक आहार होता है, जो हम भोजन लेते हैं, दाल चावल अंडे वगैरह मछली वगैरह, उसमें दोस्तों हमारी जो कैलोरी है, आपने पढ़ा होगा कैलोरी दो प्रकार से डिफाइन की गई है, 2400 कैलोरी और 2100 कैलोरी। जो ग्रामीण में रहते हैं गाँव में, उनको 2400 कैलोरी बताया गया है प्रति व्यक्ति को एक दिन के लिए। जो सिटी में रहते हैं उनके लिए 2100 बताया गया है। क्यों? क्योंकि ग्रामीण में रहने वाले व्यक्ति शारीरिक परिश्रम करते हैं, जबकि सिटी वाले इतना नहीं करते, इसलिए उनके लिए कम बताया गया है। आगे देखिए यहाँ पे अगला क्वेश्चन है, वॉलीबॉल खेल में एक टीम में अधिकतम कितने खिलाड़ी होते हैं तथा वॉलीबॉल खेल के नियम है वो आपको बताने हैं। या फिर अथवा में है केरियल फाउल संबंध है वो किस खेल से है, उक्त खेल का चित्र है वो आपको बना के बताना है। नेक्स्ट देखिए अगला क्वेश्चन है, खेलों के माध्यम से कौन से गुण है वो विकसित किए होते हैं? तो आप बता सकते हैं खेलों के माध्यम से भाईचारे का गुण है वो विकसित होता है। साथ ही साथ हमें एक दूसरे के साथ जो क्रियाकलाप है वो किस प्रकार से हम करते हैं वो हमें फाइंड होता है। तो ये चीज़ें आप लिख सकते हैं। या फिर स्वास्थ्य को प्रभावित करने वाले कारक कौन कौन से हैं ये आप लिख सकते हैं। सूर्य नमस्कार के बारे में आपको विस्तार से समझाना है। योग को परिभाषित करते हुए योग का महत्व बताना है। ये बहुत इंपॉर्टेंट है। स्वास्थ्य एवं शारीरिक शिक्षा में देखिए स्वास्थ्य का प्रश्न जो भी आएगा, संतुलित आहार के प्रश्न आएंगे, वो सब इंपॉर्टेंट है आपके लिए, ठीक है। चलिए नेक्स्ट मैं बात करता हूँ अगला नेक्स्ट प्रश्न देखिए दोस्तों, सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन मैंने एक ही वीडियो में इंक्लूड किए हैं ताकि आपको एक ही वीडियो में सब कुछ मिल जाए। सुखी जीवन का राज है वो क्या होता है? तो स्वास्थ्य। अगर आपका स्वास्थ्य ठीक है तो आपका जीवन सुखी है। भारत का राष्ट्रीय खेल कौन सा है? तो दोस्तों भारत का राष्ट्रीय खेल हॉकी है। अगर मैं बात करूँ राजस्थान का राष्ट्रीय खेल के बारे में तो आपको कमेंट करके फटाफट बताना है राजस्थान का राष्ट्रीय खेल, सॉरी राजस्थान का राज्य खेल वो कौन सा है। नेक्स्ट देखिए अगला क्वेश्चन की मैं बात करूँगा, यहाँ पे टिटनेस का टीका है वो लगाया जाता है। तो आप सभी जानते हैं टिटनेस का टीका है वो क्यों लगाता है? बुखार आने पर लगाते हैं, कुत्ते के काटने पर लगाते हैं, चोट लगने पर लगाते हैं, या फिर उल्टी दस्त होने पर। तो टिटनेस का जो टीका है, ठीक है, वो आपको बताना है, ठीक है। ज़्यादातर टिटनेस का टीका है वो चोट लगने पे लगाया जाता है, कुत्ते के काटने पे तो रेबीज़ का जो टीका है वो लगता है भाई, ठीक है। तो यहाँ पे वो नहीं होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन है राजस्थान का राज्य पशु है वो कौन सा है? तो पशु आप बता सकते हैं ऑप्शन के अकॉर्डिंग ऊंट है। अगर आपके पास चिंकारा लिखा हुआ आएगा तो वो भी आपका सही आंसर है। शारीरिक शिक्षा की परिभाषा दीजिए। देखिए अभी भी वो क्वेश्चन हमने डिफाइन किया था पहले भी। शारीरिक शिक्षा का मतलब होता है कि शरीर की गतियों को, शरीर के शारीरिक विकास को ध्यान में रखते हुए जो शिक्षा दी जाती है, जो खेलकूद प्रतियोगिताएं करवाई जाती है, उसमें सारी आती है। नेक्स्ट देखिए कौन सा आसन भोजन करने के बाद भी किया जा सकता है?
नेक्स्ट देखिए अगला क्वेश्चन है, वायु प्रदूषण के 3 कारण हैं वो आपको बताने हैं। विद्यालय में राष्ट्रीय पर्व पर किए जाने वाले व्यायाम कितने प्रकार के होते हैं उनका नाम आप बता सकते हैं। प्राथमिक उपचार पेटी में क्या क्या वस्तुएं होती है सूचीबद्ध आपको बताना है। प्राथमिक उपचार के लिए मैंने पहले बताया कि प्राथमिक उपचार का मतलब होता है कि आपको कोई भी दुर्घटना घटित होती है तो अस्पताल पहुंचने से पहले या डॉक्टर की सुविधा मिलने से पहले जो भी हम एक्टिविटी करते हैं वो सब प्राथमिक उपचार में आते हैं। तो प्राथमिक उपचार पेटी में देखिए आपके क्या क्या होना चाहिए, उसमें कैंची है वो होनी चाहिए, और पट्टी है वो होनी चाहिए, और जो होता है क्या नाम है, और भी जो भी वस्तुएं हैं आप बता सकते हैं। डेटॉल है वो होना चाहिए, ठीक है। और जो आपकी टूप होती है एक घाव पे लगाने के लिए वो आपकी होनी चाहिए। आप अपने हिसाब से कुछ भी लिख सकते हैं। व्यायाम करने के क्या क्या लाभ होते हैं ये आपको बताना है। अभी अभी ऊपर क्वेश्चन आया था कि व्यायाम के लाभ, ठीक है, मतलब व्यायाम करने से हमारी शारीरिक वृद्धि है वो अच्छी होती है, और साथ ही साथ हमारा शरीर है वो चुस्ती फुर्ता रहता है, मतलब फिट रहता है और आलस भरा नहीं रहता है, हम एक्टिव रहते हैं। तो बहुत सारी चीज़ें आप अपने हिसाब से लिख सकते हैं। अगले क्वेश्चन देखिए यहाँ पे 12 नंबर का क्वेश्चन है, पीवी सिंधु किस खेल से संबंधित है, उन्हें 2021 में किस पुरस्कार से सम्मानित किया गया था। इसके अलावा देखिए यातायात के 4 नियम हैं वो आपको बताने हैं। 11 नंबर का क्वेश्चन था, भोजन संबंधित 4 अच्छी बातों का उल्लेख है वो आपको करना है। इसके अलावा देखिए यहाँ पे यातायात के नियम आपको बताने हैं। किसी एक मुक्त हस्त व्यायाम के लिए आपको विधि का वर्णन करना है। मानव जीवन की कितनी अवस्थाओं में बांटा गया है नाम लिखिए, तो आप बता सकते हैं। सबसे पहले तो हम इन्फेंट्री बता सकते हैं, या फिर शेषावस्था है वो बता सकते हैं, फिर बाल्यावस्था है वो बता सकते हैं, फिर किशोर अवस्था बता सकते हैं, फिर प्रौढ़ अवस्था बता सकते हैं अपन, ठीक है। फिर आपकी होती है वृद्धावस्था, ठीक है। इस प्रकार से आप 4-5 अवस्थाएं बता सकते हैं। किसी एक मुख्य खेल के मैदान का चित्र बनाकर आपको नियम लिखने हैं। दोस्तों मैंने ऑलरेडी आपको वॉलीबॉल का या क्रिकेट का बता रखा है, उसको आप पढ़ लेना, ठीक है। तो ये सारे प्रश्न आपको इंक्लूड किए गए हैं, इनको आपको पढ़ लेना है। बाकी आपका कोई भी कमेंट आप मुझे कमेंट कर देना। मिलते हैं अगले वीडियो के साथ अगले पेपर में। धन्यवाद।